Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं बहुत ही इजी सी Sweets Recipe लेके आई हूँ, kesar peda. बहुत ही दस मिनट में बनने वाली रेसिपी है ये। ये बहुत ही इजी रेसिपी है kesar peda और बहुत ही जल्दी से बन जाती है। तो इसके लिए मैंने हाफ़ कप milk लिया है और ये सारा प्रोसेस हम बिना गैस जलाए कर रहे हैं। और इसमें हम डालेंगे अराउंड वन टेबल स्पून ghee. तो ये जो बहुत दस मिनट में बन के रेडी हो जाते हैं ये पेड़े। तो जब भी आपका दिल करता है स्वीट खाने का तो आप बना सकते हो। और यहाँ पर मैंने हाफ़ कप लिया है पाउडर्ड शुगर। जितना मतलब मैंने milk लिया था उतना ही मैंने पाउडर्ड शुगर लिया है। अभी इन सभी इंग्रेडिएंट्स को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे विदाउट लम्स, जिससे एक भी लम्स ना रहे। और ये सारा प्रोसेस हम देख सकते हैं बिना गैस जलाए कर रहे हैं। अभी गैस हमने नहीं जलाया है। और अभी ये मैंने लिया है milk powder 2 कप। ये दो कप milk powder है, भर के दो कप मैंने यूज़ किया है। तो थोड़ा थोड़ा करके हम इसको इसमें ऐड करेंगे जिससे लम्स ना आए, क्योंकि अगर हम एक साथ ऐड कर देंगे तो हमारे जो ये इसमें है ना लम्स बन जाएँगे और उनको फिर मिटाना बहुत ही डिफ़िकल्ट हो जाएगा। इसीलिए हम इसमें थोड़ा थोड़ा सा ऐड करेंगे milk powder, जिससे लम्स नहीं बने। तो ये सारा प्रोसेस हमें बिना गैस जलाए करना है, क्योंकि अगर हमने एक बार गैस जला लिया और ये प्रोसेस स्टार्ट कर दी और तो इसमें बहुत ही जल्दी लम्स बन जाते हैं। तो एक अच्छा सा हमें स्मूथ सा स्लरी बनाना है, स्मूथ सा एक पेस्ट बनाना है विदाउट लम्स। तो इस प्रोसेस को हमें ये ज़रूरी है कि आप बिना गैस जलाए करें तो बहुत ही इजी रहेगा। और ये सब अच्छे से मिक्स होने के बाद इसको हार्डली टेन मिनट्स लगता है पेड़े बनाने में, बहुत ही जल्दी बन के रेडी हो जाते हैं। ये देखिए कितना स्मूथ सा परफेक्ट कंसिस्टेंसी का एक बैटर रेडी कर लिया है हमने। और ये मैंने यहाँ पर कुछ केसर के धागे इसमें दूध में सोक करने रख दिए थे, जिससे इसका कलर आ जाए और अच्छा सा फ्लेवर आ जाए, क्योंकि ये केसर नाम से ही kesar peda है तो केसर डालना तो बनता ही है। तो इस, इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। देखिए कितना अच्छा सा कलर आ गया है केसर से। आप चाहें तो अवॉइड कर सकते हैं, बट kesar peda में केसर तो होना ही चाहिए। तो मैं इसमें कोई भी फूड कलर का यूज़ नहीं कर रही हूँ, केसर से ही बहुत ही प्यारा सा कलर आ जाता है। अभी हमने गैस ऑन कर लिया है और अभी हम ये जो हमारा बैटर है इसमें तब तक चलाते रहेंगे जब तक कि इसका एक थिक सा बैटर रेडी ना हो जाए, डो ना रेडी हो जाए। तो इसको हमें कंटिन्यूस स्टाइल करना है, बिल्कुल इसको अनअटेंडेड ना छोड़ें, नहीं तो ये जल जाएगा या फिर हार्ड हो जाएगा। तो हमें एक परफेक्ट कंसिस्टेंसी तक इसको कंटिन्यूस स्टायर करना है। तो मैं आपको दिखाऊंगी हमको कैसी कंसिस्टेंसी चाहिए पेड़े के लिए। तो हमें ऐसे ये देखिए थिक होना स्टार्ट हो गया है। हम मैं इसको कंटिन्यूस चला रही हूँ क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, हार्डली टेन मिनट्स पूरी प्रोसेस में लगता है। ये देखिए हमें इस कंसिस्टेंसी का चाहिए जिससे हमारे पेड़े बन के रेडी हो सकें। तो इसमें थोड़ा सा हम घी और ऐड कर देंगे जिससे ये इसमें क्रैक्स ना आए और इसको ऐसे ही हम स्मूथ कर लेंगे। ये देखिए एक प्लेट में हमने निकाल लिया है और इसको हम ऐसे ही थोड़ा थोड़ा करके ठंडा करेंगे और ऐसे ही हम चलाते रहेंगे जिससे इसमें क्रैक्स ना आए, क्योंकि अगर एक पपड़ी जो लेयर होती है ठंडे होने के बाद वो जम जाती है इसमें, तो हमें इसको ऐसे ही चलाते हुए ठंडा करना है। तो थोड़ा सा ही बेटर मतलब हैंडल करने लायक हो जाए तब हम इसके पेड़े बनाना स्टार्ट करेंगे। तो ये हैंडल करने लायक है, टोटली ठंडा नहीं है। इसमें cardamom powder डाल दिया, इलायची पाउडर भी बोलते हैं उसको, तो वो ऐड कर दिया मैंने अच्छे से फ्लेवर के लिए। टोटली ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें, नहीं चाहें तो ना डालें। तो अब ये हैंडल करने लायक है, मैंने टोटली ठंडा नहीं किया, ये बात ध्यान रखिएगा। अगर आप पूरी तरीके से ठंडा कर लेंगे तो इसमें क्रैक्स आएंगे। तो ये मैंने जिस शेप के बनाने हैं या जितना आपको बनाने हैं उस हिसाब से आप ले सकते हो। तो ये देखिए मैंने पेड़े का शेप दे रही हूँ इसको। आप मुझे इस साइज़ के बनाने हैं सारे, इसलिए मैंने एक स्पैचुला लिया, इसमें एक लिया था। तो ये देखिए मैंने कितना परफेक्ट सा पेड़ा बनाया है। और वैसे भी ठंडे होने के बाद ये परफेक्ट शेप ले लेते हैं। तो विदाउट क्रैक्स आपको बनाने हैं तो ये याद रखिए कि आपका जो डो है वो पूरी तरीके से ठंडा ना हो। और यहाँ पर बीच में मैंने थोड़ा सा इसको होल करके इसमें पिस्ताचियो कट करके रखे थे, जिससे बहुत ही अच्छे लगते हैं देखने में, खाने में तो बहुत ही टेस्टी लगते हैं और बहुत ही झटपट से बन के रेडी हो जाते हैं। तो इस गणपति में आप डिफरेंट डिफरेंट सी रेसिपी बनाइए और अपने गणपति जी को खिलाइए। तो कैसी लगी आपको मेरी ये रेसिपी मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और मेरे घर में तो ये सबको बहुत पसंद आते हैं और बच्चों को भी बहुत पसंद आते हैं। तो मैं जब भी दिल करता है उनका झटपट से उनको बना के खिला देती हूँ। और आप अगर बनाएंगे, एक बार बनाएंगे तो आप इसे बार बार ट्राई करेंगे, क्योंकि एक तो सबसे बहुत इजी है और खाने में उससे ज़्यादा टेस्टी है। तो मार्केट का खाना आप भूल जाएंगे अगर आपने इसको एक बार ट्राई किया। तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना आप कैसी लगी। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को शेयर कीजिए। So bye bye friend, take care, bye bye.